वो कहते हैं न, तजुर्बे का न कोई तोड होता है और ना ही कोई जोड। इसका सबसे बहतरीन उधारन दुबाई में देखने को मिला जहां धोनी के दो तजुर्बे कारों ने मिलकर किंग्स 11 पंजाब की बत्ती गुल करके रखे बगेर एक भी विकेट फेंके धोनी के दो अनुभवी सिपाहियों ने पंजाब के गिनबाजों को जम कर कूटा और अ होनी की टीम ने इस अन्होनी को होनी में बदल दिया और लगातार तीन हार के बाद अपनी पहली जीत दर्ज की आईपियल में ये दूसरी बार है जब CSK ने 10 विकेट से जीत हासल की है इससे पहले भी उसने ये कमाल किंग्स 11 के खिलाफ ही साल 2013 में किया था चेन नई की बै प्रियास की स्क्रिप्ट अभी लिखी जा सकती है जब अनुभव जोरदार हो वो अनुभव पंजाब के खिलाफ मैच में दुबई के मैदान पर भरपूर नजर आया नतीजा ये रहा कि वाट्सन और डुपलेसिस दोनों ने मैच में अर्दशा तक जड़ दिया सबसे पह पर नाबाद 87 रन बनाए और उनकी पारी में 11 चोके और एक छक्का शामिल रहा ये सीजन में वाट्सन के बल्ले से निकला जहां पहला अर्दशातक रहा वहीं डुपलेसि का ये तीसरा था दोनों की बीच रनों की इस जुगल बंदी में 181 रनों की साज्यदारी हो गई ज ये बड़ी जीत टोर्नमेंट में CSK के लिए टाउनिक की तरह है इस जीत के बाद धोनी की टीम पॉइंट स्टेबल में भी सबसे नीचे से उठकर छटे स्थान पर आ गई है मतलब धोनी एंड उनकी तजूर बेकार पल्टन जो पहले जीत की पत्री से उत्री हुई थी वो फिर से पत्री पर लोट आई है आपको चन्नाई सुपर किंग्स का ये दमदार कमबैक कैसा लगा कॉमेंट सेक्षन में हमें जरूर बताएं साथी देश दुनिया और आईपिल की हर अपडेट के लिए सबस्क्राइब करें टीवी नाइन भारत वर्ष